आदर्स गतिविदी कारिये हिंदी भाग एक आठवी कक्षा सिरेनी के प्रश्णों पत्रों का समाधान हम लोग करेंगे सबी प्रश्णों के उत्तर दीजिए को सुरी के डूबते ही पंखुडियां क्या हो जाती है फैल जाती एक नमबर ऑप्शन फैल जाती है दो नमबर सि प्रश्णों की पंखुडियां सुरी के डूबते ही सिकुड जाती है मतलब बंद जाती ते यहां पर हम लोग करेंगे शिकुड जाती है और दूसरा नमबर प्यतम कविता के रचिता का उपनाम क्या है तो यह देखे वह उपनाम इनका लिकला है इसका उपनाम है निराला और गौ नमबर आज समाज में किसकी परतिष्ठा नहीं है सरम की मन की तन की या दन की तो देखें यहां पर इसमें आज हमारे समाज में सरम की परतिष्ठा नहीं है क्योंकि हमारे समाज में सरम को इजद नहीं दिया जाता है तो इसलिए हम लोग यहां पर सरम को लिखेंग लूसी की मिर्तिव कैसे हुए। नमबर एक ठंड लगने से नमबर दो भुटिया कुत्तों द्वारा, तिसरा लकरबग्गों द्वारा, कजली बादल द्वारा, देखें यहां पे जब लोसी सामान लाने के लिए जा रहे थी, उसी दवरान लकरबग्गे ने लकरबग्गे स उसके लड़ाई वी और वहीं पर उसका मिड़ती हो गया था इसलिए हम लोग लक्तरबग्गे में टिक करेंगे दूसरा जोपरी में जोपरी में अन्धी के साथ कितने वर्स का लड़का रहता था तेके जोपरी में वह पाफ्शन एक है पांच वर्स ऑफशन दो आट वर्स अफशन तीन दस वर्स और चाप बारा वर्स यहां पर बहुत से चाथर पांच वर्स लिख रहे हैं लेकिन पांच वर्स यहां पर नहीं होग क्योंकि वह पांच साल पहले में ला था बालक यहां पर दस वर्स होगा तो यह टिक मार्क हमारा कंप्लीट हुआ और कोस्टन न गंगन हाने की बाद स्वान के लिए कही गई है, खौक और सन भाई भाई आपस में क्या बाटते हैं, तो यहां पर देखिए भाई भाई आपस में सुक और दुख बाटते हैं, आप यहां पर चेंज भी कर सकते हैं, दुख और सुक भी कर सकते हैं, लेकिन सुक और दुख प्रियतम भक्त कौन है? तो वहां पर जाने के बाद नाहरत जी लज्जित होकर उन्हों ने कहा था आपका प्रियतम भक्त कौन है? तो हम लोग इस परकार दिख सकते हैं इसको? नारत नलज्जित होकर कहा कि आपका प्रियत्म भाक्त सज्जन किसान ही है क्योंकि सज्जन किसान अपना काम करते हुए भी इस उपर का नाम लेना नहीं भूलते थे गो पिर्तिवी का भार किसके मस्तक पर है तो यहां पर देखिए पिर्तिवी का भार सेस्नाग अंगह नमबर सुभान खान का घर किसका अखाडा तो यहां तो देखिए सुभान खान के घर में बच्चे रहते थे तो हम लोग लिख सकते थे सुभान खान का घर बच्चाओं का अखाड़ा था तीन को सब्दों के अर्थ लिखे हैं किताब में पीछे पाट के बाद अर्थ लिखा हुआ तो एक संबाद का अर्थ होता है बात्चीत करना जब कि सौगात का अर्थ होता है देंट ये उपार आप कुछ भी लिख सकते हैं हैं तीन साहिट है साहिद है मतलब होता है दयालू महात्र किसी से बढ़ा या निये महात्र करने बगाय। än eating का अर्थ नाही सुघ अहता है नमबर 4 नमबर 24 कुए निमने खित का विप्रीत सब्सुत्स में द Observst I would होता है तो S ещё का नर्ग कर देंगे लिए और स्विकार होता है और तीन थो लायाक जीए और चार नमबर जीवन, जीवन का मरन होता है, जब कि पांच नमबर उचित, उचित का अनुचित कर सकते हैं, नमबर पांच, पांच में देखे लिखावा निमलिकित का एक पढ़ियावाचिक सब्सक्राइब, आप लोग को जो उचित लगे वो लिखेगा जैसे भगवान, भगवान का इस्वर भी होता है, प्रभू भी होता है, आप लोग कोई भी एक लिख दिखेगा, फिर उसके बाद इज़्जद, इज़्जद, इज़्जद को हम लोग सम्मान और प्रतिष्ठा दोनों कहते हैं, तो इसमें से आपको एक लिखना है, तो आप लोग एक जाता है तो यह भी बोल सकते हैं तो आप लोग एक कोई भी लिख दीजिए विरिक्षी या पेर तो पर्चवाय नम्मर सवगात सवगात का अर्थात मतलब उपहार और भेट तो होता है इसमें तो पढ़िया बाचिक सब लिखना एक उपहार लिख सकते इस तरह हम लोग के आ प्रश्ण पत्रों का समाधान हो गया